ऐसा होता है औरत का चरित्र, एक छोटा सा गाउं था और उसी काउं के पास एक कुवा था, तो सभी औरते रोज उसी कुवें से पानी भरने के लिए आती, एक दिन दोपर का समय था, तभी एक जवान खुबसुरत औरत कुवें से पानी भर रही थी, उसी वक्त एक आदमी औरत से कहा, सुनिये जी मुझे प्यास लगी है, तो क्या आप थोड़ा पानी पिलाओगी, उस औरत ने कहा, अरे क्यों नहीं, ये लीजिए, इतना कहकर उस आदमी को खुशी से पानी पिलाने लगी, फिर वो हो, उस आदमी ने पानी पीने के बाद उस औरत के सामने देख सकता हूं, औरत ने कहा, हाँ बोले, उस आदमी ने कहा, क्या आप मुझे बता सकती हैं, कि भगवान भी किसी औरत के चरित्र को बता क्यों नहीं सकते, इतना कहने पर वह औरत चोर जोर से चिलाने लगी, बचाओ, मुझे बचाओ, उस औरत की इस तरह की आवाज सुनकर क्यों की तरह दोडने लगे, तो उस आदमी ने बड़ी हैरानी से कहा, कि आप ऐसा क्यों कर रही हैं, वो आदमी इतना बोल ही पाता है, तभी उस औरत ने कहा, ताकि गाओं के लोग आए और आपको खुब पीटे, और इतना पीटे, इतना पीटे की आपके होस्त ठिकाने आजाए, औरत के मूल से यह बात सुनकर उस आदमी ने औरत से कहा, मुझे माफ करे, वो उसके सामने जुक कर माफी मांगने लगा, मैं तो आपको एक भली और इजद्दार औरत समझ रहा था, मुझे नहीं पता था कि आप ऐसी होंगी, मुझे माफ करे, वो आदमी उससे मा पर डाल दिया, और अपने सरीर को पानी से भीगा दिया, इतने मैं तो गाउं के कुछ लोग भी लाठ्या लेकर कुवे के पास पहुच गए, और पास आकर औरत से पूछने लगे की, बेहन जी क्या हुआ, गाउं वालों के पूछने के बाद उस औरत ने कहा, आप सबने य इस कुए में गिर गई थी, भला हो इस आदमी का जिसने मुझको जल्दी से आकर बचा लिया, यदि यह आदमी यहां नहीं होता तो आज मैं मर ही जाती, औरत के मुझसे यह सुनकर गाउं वालों ने उस आदमी का सुक्रिया अदा किया, उसकी बहुत तारीफ की और सभी से सभी ने मिलकर उसको अपने कंदों पर उठा लिया, यह सब देखकर वह आदमी बस सोचे ही जा रहा था कि इस ओरत ने देखते ही देखते क्या कर दिया, गाउं वालों ने उसका खूप आदरसतकार किया और उसे चादी के कड़े का इनाम भी दिया, जब सभी गाउं वाले वहां से चले गए तो उस ओरत ने इसारा करते हुए उस आदमी को कहा कि क्या अब समझ में आया की ओरत क्या है, अब आप समझ चुके होंगे ओरत का चरित्र, इसके बाद अब आपको किसी ओरत के चरित्र को जानने की आउशकता नहीं पड़ेगी, अगर आप ओरत को संक बना के रख देगी, यदि आप उसे सुक और मान सम्मान देंगे तो वह आपका फोलो से स्वागत करेगी और आपके उपर आई हुई मौत को भी मात देकर आपको बचा लेगी